नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। I hope, मैं आशा करता हूं कि आप सब लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी भी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, आप RRB group D की कट ऑफ को लेकर आप बार-बार वीडियो देखकर परेशान हो गए हो, लेकिन दोस्तों आज के बाद में आपको वीडियो देखने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैं आपको बिल्कुल expected cut off cut off बताने वाला हूं। इसके लगभग इसके आसपास ही आपकी कट ऑफ जाने वाली है। तो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों देखते हैं, आपको बताते हैं 2018 और 2019 की वैकेंसी के बारे में। हम पहले जान लेते हैं कि 2018 में कितने फॉर्म भरे गए और 2019 में कितने फॉर्म भरे गए हैं। दोस्तों 2018 में जो टोटल वैकेंसी थी वो थी बासठ हज़ार नौ सौ सात। वहीं दोस्तों अप्लाई फॉर्म की बात करते हैं तो एक करोड़ नवासी लाख बयासी हज़ार सात सौ उन्नीस फॉर्म भरे गए थे। पर स्टूडेंट कंपटीशन की हम बात करते हैं तो 2018 में था दोस्तों 302 स्टूडेंटों का कंपटीशन और अटेंडेंस की बात करते हैं तो पैंसठ से और 70 परसेंट स्टूडेंटों ने एग्जाम दी। दोस्तों आपको लग रहा होगा कि ये डाटा कहाँ से लिया है, तो दोस्तों आप गूगल पे सर्च करके देख सकते हैं कि ये जो ऑफिशियल डाटा है यो हमने यहाँ पे लिखा है। दोस्तों उसके 18 की वैकेंसी के एक साल बाद ही 2019 में ग्रुप डी की वैकेंसी आई और दोस्तों इसमें जो टोटल पद थे वो थे एक लाख तीन हजार सात सौ उनहत्तर पदों पर ये वैकेंसी निकाली गई। टोटल अप्लाई फॉर्म हुए एक करोड़ पंद्रह लाख और बासठ हजार दो सौ अट्ठानवे फॉर्म में भरे गए। पर स्टूडेंट कंपटीशन की हम बात करते हैं तो दोस्तों इसका जो पर स्टूडेंट कंपटीशन था वो 112 रह गया और अटेंडेंस की बात करते हैं तो 45 और 50 परसेंट स्टूडेंटों ने एग्जाम दी। दोस्तों इसका जो सबसे बड़ा कारण है कि दोस्तों जब 2018 की वैकेंसी आई थी उसका रिजल्ट नहीं आया था 2019 के जब ग्रुप डी के फॉर्म चले थे, तो दोस्तों जिन लोगों ने जिनका सिलेक्शन हुआ 2018 की वैकेंसी में दोस्तों उन लोगों ने भी 2019 की वैकेंसी का फॉर्म भरा और दोस्तों इसका ही एक कारण है कि अटेंडेंस कम रही है। कुछ लोगों ने दोस्तों अदर स्टेट में पुलिस में टीचर या अदर एग्जाम में उन्होंने पास करके वो जॉब लग चुके हैं, तो दोस्तों उन लोगों ने भी एग्जाम नहीं दी। इसका कारण है कि दोस्तों अटेंडेंस अब की बार कम रही है। दोस्तों अब बात करते हैं कि 2018 में क्या कट ऑफ रही थी और 2022 में क्या कट ऑफ रह सकती है। दोस्तों 2018 में जो जर्नल की कट ऑफ थी वो हाईएस्ट तो बयासी गई थी और दोस्तों लोएस्ट की बात करते हैं तो दोस्तों बासठ गई थी। वहीं दोस्तों ओबीसी की बात करते हैं तो दोस्तों आपकी बहत्तर से और उनसठ गई थी। वहीं एससी की बात करते हैं तो तिरसठ से और छियालीस गई थी, यानी हाईएस्ट तिरसठ थी और लोएस्ट छियालीस थी। वहीं दोस्तों एसटी की बात करते हैं तो दोस्तों आपकी अट्ठावन से और अड़तालीस तो लोएस्ट थी और अट्ठावन थी वो हाईएस्ट थी। एक्स सर्विसमैन की हम बात करते हैं तो दोस्तों 40 से और 33 जिनके नंबर आए थे नॉर्मलाइजेशन होने के बाद में दोस्तों ये थी आपकी 2018 की फाइनल कट ऑफ। लेकिन दोस्तों 2022 की हम बात करते हैं तो दोस्तों आपकी जो कट ऑफ रहने वाली है दोस्तों वह रहने वाली है हाईएस्ट। दोस्तों यदि आप जर्नल से बिलोंग करते हैं आपके तिरसठ नंबर से तिरसठ नंबर आ रहे हैं या 60 से और दोस्तों आपके तिरसठ नंबर आ रहे हैं तो दोस्तों आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए। दोस्तों यदि आप ओबीसी से हैं और दोस्तों आपके सत्तावन नंबर आ रहे हैं तो दोस्तों आप बिल्कुल बिल्कुल सर आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिएगा। दोस्तों आप यदि एससी से हैं और दोस्तों आपके बावन नंबर आ रहे हैं या बावन से अधिक नंबर आ रहे हैं तो दोस्तों आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए। दोस्तों यदि आप एसटी से हैं और आपके 48 नंबर आ रहे हैं तो दोस्तों आप लोग फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए। दोस्तों ईडब्ल्यूएस में यदि आप आते हैं तो दोस्तों आपके सत्तावन नंबर आ रहे हैं तो दोस्तों आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिएगा। और आप यदि एक्स सर्विसमैन से हैं तो दोस्तों आपके 35 नंबर आ रहे हैं तो दोस्तों आप फिजिकल की तैयारी शुरू कर सकते हैं। दोस्तों ये जो आपको कट ऑफ बताइए दोस्तों इसके इर्द गिर्द ही कट ऑफ रहने वाली है, इससे अब की बार अधिक कट ऑफ है नहीं जाने वाली है। दोस्तों ये थी आपके लिए महत्वपूर्ण जानकारी। यदि आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को दोस्तों आप सब्सक्राइब अवश्य करें। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो के साथ में। यदि दोस्तों आप किसी भी बोर्ड का एनालिसिस चाहते हैं तो दोस्तों आप हमें कमेंट करके जरूर बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।